हलो फ्रेंट्स वेलकम तो आई चैनल स्टडी फोर यू सो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको पहले क्लियर कर दूँ आज जो आपका कोई भी SSE MTS का एक्जाम नहीं था बस मैं ये वीडियो उन बच्चों के लिए लेक रहा हूँ जिनका आगयाने वाले सिप्टों में जो है SSE MTS का एक्जाम होने वाला है तो जिन भी कैनेट्स का आगयाने वाले सिप्टों में SSE MTS का एक्जाम होने वाला है मैं आपको 100% ये गैरंटी देता हूँ कि आपके SSE MTS के एक्जाम में यहां से प्रेस्ट जरूर पूछे जाएंगे तो विडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखेगा और आप से रिक्वेश्ट करता हूँ अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSE MTS एक्जाम से रिलेटेड पलपल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा और बगल में आपको एक बैल अकन यानि घंटे का निशान भी दिख रहा होगा तो आप उसे भी ज़रूर प्रेश्ट कर दिएगा आपका question है था कि दकन की रानी के रूप में ये जो है किस सहर को जाना जाता है तो देखे दकन की रानी के रूप में ये आपका पूने सहर को जाना जाता है तो पूने आपका यहाँ पर करेक्ट टेंसर होगा इसके अलावा मैं आपको बता दूँ कि सत्पूरा की राणी यानि द क्वीन ओफ सत्पूरा के नाम से जो है यह आपका पच्छ मडी को जो हो जाना जाता है तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है next question आपके यापर रहा था, कि शिच्चा का अदिकार को किस संभिधान संसोधन अधिनियम दौरा जो है स्वतंत्य के अधिकार का जो हिस्सा बनाये गया था तो देखेंерж सिच्चा के अधिकार को जो है यह आपका 86 जो संभिधान संसोधन हुआ था ना जो कि आपका 2002 में हुआ था और इसी संभिधान संसोधन के द्वरा सिच्छा के अधिकार को जो है स्वतनता के अधिकार का हिस्सा जो वो बनाया गया था तो 86 संभिधान संसोधन आपका यहां पे करेक्ट टैंसर होगा इसके लावा मैं आपको बता दू कि सिच्छा का जो होता है ना यह आपका हाइपर टेक्स ट्रांसपर प्रोटोकॉल होता है तो हाइपर टेक्स ट्रांसपर प्रोटोकॉल आपका यहां पे करेक्ट टैंसर होगा नेक्स्ट कोश आपका यहां पर रहा था कि ओलम्पिक में पदक जीतने वाली जो है पहली भारतिये महिला कौन तो देखें, उलम्पिक में पदक जीतने वाली जो पहली भारते महिला है ना, ये करना मलेशवरी है, तो करना मलेशवरी आपका यहाप एक और अंसर होगा, इसके लाव मैं आपको बता दू कि करना मलेशवरी ने जो है, वर्स 2000 में जो है, सीड्नी में उलम्पिक में जो ये जीती थी, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है, इसके लाव मैं आपको बता दू कि ये जो आपका करना मलेशवरी थी ना, ये भारत ओलन खेल से जो वो संबंदी थी, और आपको कमेंट करके जवाब देना है, कि 2000 में सीड्नी ओलम्पिक में जो है, करना जो आपका चौथा संसकरन हुआता ये आपका पंचकूला हर्याना में आयोजित किया गया था, तो हर्याना आपका यहापर करेक्ट एंसर होगा, इसके लाव बात कर लें, पांचवा जो संसकरन हुआ है, खेलो इंडिया यूद्गेम्स का, ये जो कहां पर आयोजित किया तो देखे खेलो इंडिया यूद्ध गिम्स का जो ॐ यह आपका मद्यपरदेश और दिली में आयोजित किया गया था इसके लाए मद्यपर्देश के कितने सहरों में जो है 5वा संसकरें आयोजित किया गया था तो यह आपका अज्ब्स तो यह आपका गुजरात के छे सहरों में जो आपका आयोजित किया गया है तो यह फैक्ट भी आप ध्यान में रखेगा नेक्स्ट कोशन आपका यहां पराता कि यानि पुरुष एकल के विजयता कौन रहे थे तो य apostार कारलोस अलक राज रहे ते सके लावा विमल्डन की बात कर ले तो देखे विमल्डन 2022 में पुरुष एकल के जो विजेता है ना ये आपके नुवाक जो को वीच रहे हैं वही अगर उमेंस की बात कर ले यानि माईला एकल का जो खिताब है ये किस ने जीता है तो ये आपका एलेना राइब कीना ने जो वो जीता है फ्रेंच ओपें 2022 की बात कर ले तो इसमें पुरुष एकल का जो खिताब है ये राफिल नडाल ने जीता है वही अगर माईला एकल की बात कर ले तो ये ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कुछ है आपका आपना ठाक कि भारतिय संभीधान की किस भाग में जो है, पंचाहती विवस्था से सम्AN wandering तथेओं को जो वाब का दर्शाया गया है, तो भाग 9 आपका यहां पर एक एक ख्रेग्ट अंसर होगा. इसके लब बात कर ले पंचाहती विवस्ता के बारे में तो देखे, भारते संबिधान की, जो आपकी 11 जो अनुसूची है यह आपका पंचाहती भाग से जो वह आपका सम्मन्दीत है, तो अगर अनुसूची पूछा जाया, तो 11100 अनुसूची से सम्मन्दीत है, और आज जो तो नौथा बात करें भारत में पँन्ज ही ववस्ता की जो सुरुआत है यह कब और किसुन कीया गया था किया खी व्यूंट है यह ना की सुरुआत है यहिं नाइटीन फिप्टीन में राजस्थान के नौग उगार जीले के की ङहा थी इसके पनापे 40 और 243 जो है यह आपके पंचाइटी ववस्ता से संबंदित है और 11 अनुसुची में आपके टोटल 29 विसायों को जो आपका सामिल किया गया है इसके लावा पंचाइटी राज ववस्ता से जो आपके समीति हैं जैसे कि असोक मैता बलवंत मैता समीति सादिक अली समीति ये बात कर ले तियातरवा शंविधान संसोदन यह जो कब लागू हुआ था तो यह आपका 24 अप्रेल 1993 को यह आपका लागू हुआ था और भारत में प्रतेक वर्ज जो है उस समुद्री घटना का नाम है जो दचिन अफ्रीका के पस्चिमी तडपर इस्तीत इकवाडोर और पेरू देशों के तटिये समुद्र जल में जो है तो देखे अगर आंत्रीक ग्रा की बात कर ले तो देखे आंत्रीक ग्रा वह ग्रा होता है जो सूरे का सबसे निकट होता है यानि सूरी के जो सबसे निकट ग्रह होते हैं वो आपके आंत्रिक ग्रह होते हैं और आंत्रिक जो ग्रह होते हैं या आपके ज्यादत है चटानों से जो या आपके बने होते हैं एक्जामपल के थार पर अगर मैं बात कर लूँ तो बुध, सुक्र, प्रिथवी और मंगल ये तो सब आपके बाहर गरह ओते हैं तो सियुपिटर तिया गया था तो सियुपिटर बिक्स लिज likes आपके से, किया घया था था तो को भाहरम ऩो dongy to play into the Duke तो हैंडिवियन डिरॉज्यो आपका इंसर हो गा नेख्ष फे आपको और कि एंपल टू कंप्यूटर यह किस पीड़ी में बनाए गया था तो देखे एपल TOO को जो है यह आपका चौथी पीड़ी में इससे बनाए गया था तो चौथी पीड़ी आपका करेंच आपक्प skla स्प्रेक्टो मीटर क्लास ने जो है पहली बार चंद्रमा की सत्य पर जो है यह प्रचूर मात्रा में सोडियम का जो पता है वो लगाया है तो आपके ऑप्शन में देश का नाम पूछा गया था तो भारत आपका यहां पर करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोशन आपका आप रहा था कि दुनिया का पहला पूर्ण सौर उर्जा संचालीत हवाई अड़ा कौन सा है तो देखें मैं आपको बता दू कि सह्युक्तरास्ट पर्यावरेन कारिक्रम यानि UNEP ने जो है केरल में कोचीन अंतरास्टे हवाई अड़े को जो है पूर कोशन पे जोए लवलीना rich है आपका बॉक्सिंक केल से संभन्दीत और और आपको दियन आपकर जरीन इह अद्द्याय आपका कुस्ति क केल संभन्दीत है तो चाहरेबरे को परमम्हु को बात करें लवलीना बॉर्ण यह जो आपका बॉक्सिंक से संभन्दीत है तो पहल यहाँ पर आपका तह दो है कि फश्राव पता को इस देट livre यहाँ पर बहुत डाय। कि Congress का जो लखनो पैक्ट हुआ था न यह आपका 1906 में भुआ था तो पहला है तो इस statement आपका सही दिया गया क्यूंकि जो आपका 1916 में ही जो आपका यह हुआ था और सेकंड स्टेटमेंट आपका दिया गया था कि लखनो पैक्ट में ही जो है आपका नरम और घरम दल जो आपके एक जूट हो गया थे तो सेकंड स्टेटमेंट भी जो आपका सही दिया गया है इसके दाव मैं आपको बता दू कि 1916 इश्व यह जो 500 वर से अधिक पुराना ढाँ और ऊसम पुर्वत्रभारत के वेश्षाओ मथो से आता है तो सत्रिय नेत क्षोश है आप रहा था कि Malik Amal, यानि Malik Acid इन में से किस्मे होता है, तो Option में आपका Apple यानि सेव दिया गया था, तो देखें सेव में आपका Malik Acid पाय जाता है, तो Apple आपका यहापर यहापर करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोश है आपका आप रहा था कि तेलगु नव वर्स को यह किस नाम से भी जब वो जाना जाता है तो देगे तेलगु नव वर्स को जो है यह आपका उगादी तेवार के नाम से जाना जाता है तो उगादी तेवार आपका correct answer होगा next question है आपका आप रहा था कि किसे टाइगर आप मैसूर के नाम से जाना जाता है तो टीपू सुल्तान आपका इहां पर और पूछा गया था और यह जो आपका थर्ड सिप में जो वो पूछा गया था तो देगे मैं आपको बता दू कि नीती आयो का जो उदेश है ना वो रास्टे उदेशों को द्रिश्टी गतर रखते वे राज्यों को सक्रिय भागीदारी के साथ रास्टे विकास प्रात्मिक ताओं छेत्रों और रन्नीतियों का एक साजा द्रिश्टी कौन जो है यह आप का नीती आयो का जो वो उदेश्टे होता है इसके लावा नीती आयो के फुलपाम एक्जाम में पूछे जाते हैं तो देगे नीती आयो का जो फुलपाम होता है यह आपका नैस्नल इंफॉर्मेशन टेक्नलोजी इंस्रिट्यूट होता है इसके लावा नीती आयो के जो चेंज किया गया नीती आयो का वो आपके कौन है तो यह आपके सुब्रमन्यम है तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नीती आयो का गठन कब किया गया था तो यह आपका एक जन्वारी 2015 को जो है नीती आयो का गठन किया गया था और किसके अस्थान पर किया गया थ तो यह आपका योजना आयो के अस्थान पर नीती आयो का गठन किया गया था, तो इतने पॉइंट जो आप ध्यान में रखेगा, नेक्स्ट कोश आपका आप रहता है कि धिंग एक्सप्रेश, यह जो किस खिलाडी का उपनाम है, तो देखें धिंग एक्सप्रेश के नाम से यह आपका हीमादास को जाना जाता है, तो हीमादास आपका करेक्ट टेंसर होगा, इसके लावा हीमादास, यह जो किस राज्य से सम्मंदित है, तो यह आपका असम राज्य से सम्मंदित है, इसके लावा बात कर लें, पायली एक्सप्रेश के नाम से, यह जो किसे जाना ज चाइना के दिवार, या फिर दवाल, दवाल के नाम से जो है, या आपका राहुल द्रैविट को जाना जाता है, इसके लावा हरियाना हरीकेन के नाम से जो है, या आपका कपील देव को जाना जाता है, मास्टर ब्लास्टर के नाम से जो है, आपका सचीन तेंदूलकर को जान जाना जाता है पर देश 2 में मी CH को शीन वाइब जाना जाता है इस के लए चीकू के नाम वि राट-कोली-जो स्वेह आपका जानाजीघाता है तो यह आपका जरा को इसके लाब बात कर लिए मेरा भाइ के बारे में तो यह आपका वेट लीप्टर से संबंदीत है और यह आपका मनीपूर राज्य से संबंदीत है तो यह सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोश्य आपका आपना था कि 2022 ICC अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप यह जो एक किस देश में आयोजित किया रहा था तो देगे भारत ने फाइनल में इंग्लेंड को हरा कर जो है यह पांचमा खिताब जो वो जीत लिया है तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है इसके लाब बात कर ले 2022 ICC अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप में आपके कितने मैच खेले गये थे तो यह आपके ज़्यादा जो रन है ना यह डेवाल्ड ब्रेविस ने जो वो मारा था इसके लाबा सबसे ज़्यादा जो विकेट है ना वह आपके सिरलंका के खिलाडी डुनीत वैले गले ने जो है टोटल टुनामेंड में 17 विकेट जो वो लिये थे तो यह सारे फैक्ट जो आपको ध् आईोजित किया जाएगा तो बांगलादेश आपका करेक्ट टैंसर होगा इससे में आपसे यहां से पूछा गया था कि फीफा का मैला वर्ल्ड कप थोजाथ फीफा जो यह आपका फुट्वाल से सम्मनदीत है और फीफा का मैला वर्ल्ड कफ थोजाथ 23 होगा नहीं यह कह पर होगा तो यह आपका न्यूजिलेंड और आस्ट्रेलिया में सही उक्त रूप से जो आपका आयोजित किया जाएगा इसके लावा बात कर ले जो आपका FIFA World Cup 2026 जो होगा यह आपका कहां पर आयोजित किया जाएगा तो यह आपका पर आयोजित किया गया तो यह आपका दचिन अफरीका में आयोजित किया गया था और यह पहला संसकरन रहा था इसके लाव मैं आपका बता दू कि 2023 इसका ICC जो आपका मैला T20 अंडर 19 नहीं मैला जो T20 विश्रुक अफ है यह कहां पर आयोजित किया गया था तो यह भी आपका दचिन अफरीका में आयोजित किया गया था जिसके विजेता की बात कर ले तो इसका जो विजेता है यह आपका आस्ट्रेलिया देश रहा है व आपका इंगलेंड देश रहा है तो इतने पॉइंट जो आप ध्यान में रखिएगा नेक्स्ट कोश्य आपका आप रहा था कि IBM 360 यह किस पीडी का कंप्यूटर था तो यह आपका थर्ड जेनरेशन यानि तिर्टिय पीडी का आपका कंप्यूटर था तो थर्ड जेनरेशन आपका करेक्ट टेंसर होगा बात कर लिए थर्ड जेनरेशन का जो है यह कब से कब तक काल रहा था तो यह आपका 1965 से लेकर 1974 तक रहा था और थर्ड जेनरेशन के जो अन्य महतपूर्न कंप्यूटर है जैसे कि ICL 1900, sorry IBM 370, Vaxx 750 यह जो आपके थर्ड जेनरेशन के जो है यह कंप्यूटर है इसके लावा यहां से एक्जाम में हर सिप में प्रस्ट पूछा जा रहा है जैसे कि first PD का computer का first PD का जो समय काल रहा था यह कब से कब तक रहा था तो यह आपका 1940 से लेकर 1956 तक रहा था और पहली PD में जो आपका vacuum tube का जो है आपका परियोग किया गया था दूस उनी इसरी PD की बाद कर ले तो इसका जो काल है यह आपका 1944 से लेकर 1971 तक रहा था और इसमें जो आपका IC यानी integrated circuit का परियोग किया गया था चछा Запay की के बात कर ले तो इसका जो काल है यह आपका 1972 से लेकर 1989 तक रहा था और इसमें जोило 2020 माइक्रो प्रोप्रेश्य का जो है आपका उपयोग किया गया था पांच वी पीडी की बात कर ले तो देखे उनी सो नवासी से लेकर अब तक वर्तमान में जो है यह आपकी पांच वी पीडी चल रही है जो कि आपका आटिफिसियल इंटेलिजेंस का परियोग किया जा रहा है तो यह सारे फैक्ट जो अधहच की रूप में किस देश को जो वो आपका फिड़ से चूना गया है तो देखे अक्टूबर 2022 में अंतरा स्चे सौर गडबन्दन के अधहच के रूप में ये भारत को जो जो वो चूना गया है तो भारत आपका यहाँ पे करेक्ट एंसर होगा इसके लावब बात कर किसे चुना गया है तो अध्यच अगर पूछा जा तो यह आपका फ्रांस देश को चुना गया इसके लाओ बात कर ले आपका जो घुना इस यानि इंटरनेशनल और इलाइस नेक्स्ट कोशन आपका अपरा था कि जतीन गोश्वामी यह जो किस नेते से संबंदित है तो देखे जतीन गोश्वामी की बात कर ले तो यह आपके सत्रिया नेते से संबंदित है तो सत्रिया आपका यहाँ पर करेक्ट अंसर होगा और देखे जतीन गोश्वामी को जो है सत इतना टक अकाडवी पुरुषकार से भी जो है वो समानित किया जा चुका है इसके लावा अगर सत्रिया नेत्य की बात कर लें तो देखे सत्रिया जो आपका असम राज्य का सास्त्रे नेत्य है और महा पुरुष्री स्रीमंत संकर देव के द्वारा जो है पंद्रिवी को वर्स दोजार इसवी में जो है भारत के आठ सास्त्रे नेतों में जो है यह आपका समलीत होने का गौरब प्राप्त हुआ है और वर्तवान में कितने सास्त्रे नेते हैं तो आपके आठ सास्त्रे नेते हैं तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोश आपके कावेरी की मुख्य शायक नदिया हैं तो आपके option में अमरावती दिया गया था तो अमरावती आपका correct answer होगा नेक्स्ट कोश है आपका अपराता कि सिंदु नदी की जो है सायक नदी पूछी गई थी तो देखें सिंदु नदी की बात कर ले तो यह आपका तिबबत क कुर्रम और स्वात यह सब जो आपके सिंदु नदी के सायक नदिया हैं तो इन में से जो भी option में दिया गया होगा वो आपका correct answer होगा नेक्स्ट कोश है आपके आप रहा था कि East India Company ने पहली जो English Factory है ना यह 1651 में किस नदी के किनारे जो वो सुरू की थी तो देखें मैं आ आप रहा था कि जम्मू कस्मीर में इन में से कौन सा ग्लेशियर नहीं है यहां पर नहीं है पूछा गया था तो देखें मैं आपको बता दो कि जम्मू कस्मीर में जो है आपके पांच ग्लेशियर है और वो पांच ग्लेशियर कौन कौन से है तो पहला आपका द्रंग द्र नेक्स्ट कुछ आपके आपना था कि भुकम तरंगे यह कौन सी होती है तो देखिए अगर भुकम तरंगे की बात कर ले तो यह आपका तीन परकार का होता है और वो तीन परकार कौन कौन से हैं तो P S तथा L यह जो आपके भुकम तरंगे जो वो आपके परकार होते हैं जिन होगा next question कि की fianceॉछ आप रहा था कि silicon dioxide found in यानि silicon dioxide जो है किसंत में और महते हैं तो त Ciقन dioxide की फार्यूले की सिलिक़न टाउकसाइद को फ़र्मूले की बात करें तो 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 क्या फर्मूला होता है लगा एक एस ऑड्यनर बाते हैं और Silicon Oxide में जो आपके Oxide जो थत्व होता है इसे quard के रूपे जो आपका जाना जाता है और ये जो आपके अधिकांस विभीन प्रकार के जीवित प्रानियों में जो है यह आपके पाए जाते हैं यानि जो आपके सिलिकॉन जो डायोकसाइड होता है यह आपके विभिन परकार के जीवित प्रानियों में जो यह आपके पाय जाते हैं और सिलिका को जो है यह आपका रेत का परमुग घटक माना जाता है यानि सिलिका जो यह किसका परमुग घटक होता है तो यह आपका पिएच मान की बात कर लें तो देखें जल का पीच मान होता है यह आपका 7.4 होता है और निम्भू के रश का पीच मान होता है वह आपका 2.4 होता है तो यह पॉइंट भी आप ध्यान में रखेंगा नेक्स्ट कोश आपका आपना था कि भारत की संभिधान के किस अनुछेद के अंतरगा भारत के रास्टपदी पर महाभीयोग लगाया जा सकता है तो देखें आपका अनुछेद 61 के तैय जो है भारत के रास्टपदी पर महाभीयोग जो है वो लगाया जा सकता है तो अनुछ पूरंदर की शंदी के बात कर ले तो यह आपका मुगल समराज जी के शेनापती राजपूच सासक जैसिंग प्रथम और मराथा छत्रपदी सिवाजी महराज के बीच 11 जून 1665 को पूरंदर की संदी पर जो हस्ताचर किया गया था तो 11 जून 1665 आपका करेक्ट एंसर हो और अगर किनके मद्ध हुआ था यह पूचा जा तो मुगल समराज जी के राजपूच सासक जैसिंग प्रथम और मराथा चत्रपदी सिवाजी के मद्ध जो है पूरंदर की शंदी हुआ था नेक्स्ट कोशन आपका आप रादा कि चाओ जो नेते या फिर महसो है ना यह आपका किस शेत्र से संबंदित है जहां पर आपका उत्तर भारत पूरू भारत पशिम भारत और दच्छिन भारत दिया था तो तो देखिए अगर चाओ नेते की बात कर लें तो देखिए नेते के तीन जो आपके उपरकार हैं और अगर बात कर लें यह जो आपका किस शेत्र से संबंदित है तो यह आपके पूर्वी भारत शेत्र से संबंदित है तो पूर्वी भारत आपका करेक्ट एंसर हो नेक्स्ट कोश आपका आपरातक की हाली में पाइलेट जो परियोज इसकी शुरुएं का माई है तो आपका सड़क पर्योजना और राजमार्य मंत्री नितिं गरकरी के द्वारा की घई है तो तो आपका सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री आपका correct answer होगा नेक्स्ट कोशें आपका आप रहाता है कि दबेंच पुस्तक के लेका कौन है तो देखें दबेंच जो पुस्तक है न ये मेगन मारकल के द्वारा लिखा गया है तो मेगन मारकल आपका correct answer होगा नेक्स्ट कोशें आपका आप रहाता है कि तांबा और जस्ता की मिसर धातु को जो है ये किस धातु के रूप में जाना जाता है तो देखें तांबा और जस्ता के मिसर धातु को जो है ये आपका पीतल धातु के रूप में जाना जाता है तो पीतल आपका यहाँ पर करेक्ट अंसर होगा नेक्स्ट कोशन आपका यहाँ आप रहा था कि बहुत थी कि विज्ञान का नोबिल जो पुरुषकार है यह 2022 में किस साखा के लिए जो वो आपका दिया गया है तो देखें मैं आपको बता दू कि वर्स 2022 में बहुत थी की का जो नोबिल पुरुषकार है यह आपका तीन वैक्तियों को दिया गया है और वो तीन वैक्ति कौन-कौन से हैं तो पहला आपका जॉन एफ क्लॉजर है सेकेंड आपका एलन एस्पेक्ट हैं और थार्ड आपका एंटोन जिलिंगर है और इने जो है किन चेद्र में कारिक करनी के लिए जो है वो आपका नोबिल प्राइस दिया गया है यानि बहुत इक विज्ञान में तो यह आपका इनके कारिक के प्रादान के लिए जो है यह आपका भातिकी का नोबेल पुरुषकार जो है 2022 का जो वो दिया गया है तो क्वांटम यांत्री की आपका यहां पे करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कुश आपका आप रहा था कि नौवा विश्व आयरुवेद कांग्रेश और आरोग यह एक्सपो 2022 का जो उद्धाटन है ना यह किस राज्य में किया गया है तो देखे मैं आपको बता दू कि 8 दिसमबर 2022 को नौवे डबलू ऊ-ए-सी यानि वर्ल्ड आयरुवेद कॉंग्रेश का जो उद्धाटन है ना यह आपका गोवा राज्य में किया गया है तो गोवा आपका यहांपर करेक्ट अन्सर होगा प्रतिवर्स यह आठ मार्च को मनाए जाता है तो आठ मार्च आपका करेक्ट एंसर वह इसके लाव बात कर ले 2023 में जो आपका आठ मार्च को अंतरा स्ट्रे माहिला दिवस मनाए गया है इसका विशय यानि थीम जो वह क्या रहा था तो देगे 2023 की थीम की बात कर ले तो यह इनोवेशन एंड टेक्नोलाजी फोर जेंडर इक्वैलिटी यह जो आपका 2023 का थीम रहा था अगर हिंदी में बात करें तो डीजिटल और लेंगीक समानता के लिए नवाचार और प्रवदावगी की यह जो आपका 2023 का जो वह आपका थीम रहा था इसके लाव एक्जाम में एक प्रशन और पूछा जाता है कि भारत में रास्ट्रे महिला दिवस जो है यह कब मनाया जाता है तो देखे मैं आपको बता दू कि 13 फरवरी 1889 को सरोजनी नाइडू के जन्दीन के अवसर पर जो है भारत में प्रती वर्स 13 फरवरी को जो है रास्ट्रे महिला दिवस मना जाता है तो ये fact भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोश है आपका यहाँ रहा था कि चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स यह जो है कहां पर आयोजित किया गया था तो देखें खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संसकरेंट की अगर मैं बात कर लूँ तो यह आपका 2021 में होना था लेकिन COVID-19 की वज़ह से 2021 में ना होकर यह आपका 2022 में पंच कुला हरियाना में यह आपका आयोजित किया गया था तो पंच कुला आपका यहाँ पर करेक्ट एंसर होगा और देखें मैं आपको बता द थे तो देखें 2022 के खेलो इंडिया यूद गेम्स की चौथे संसकरेंट की अगर मैं बात कर लू तो इसमें हरियाना जो है टोटल 137 पदक जीता था जिसमें 52 गोल्ड 39 जो था वो आपका सिलवर था और 46 जो था वो आपका ब्राँज मेडल हरियाना के द्वारा जीता गया सईगंड पाइदान की बात कर लें तो या आपका महरास्त राज य रहा था महराँज ने जो टोटल 125 पदक जीते थे जिसमें 45 गोल्ड 40 सिल्वर और badelim तीसरे पाइदान की बात कर लें तो आपका करनाटक जीता था यह टो तो तो आपको ध्यान Mire जीते थे तो यह अपको इतने सहरों में आयोजित किया गया था तो देगे मैं आपको बता दू कि 2023 का जो आपका खेलो इंडिया यूद गेम्स हो था इसका जो है पांचवा संसकरण हुआ था और यह जो आपका मद्य परदेश और दिल्ली में आयोजित किया गया था और यह जो आपका मद्य में रहा था, यह आपका महराष्ट राज जिरा है, महराष्ट ने जो टोटल 161 पदक जीते हैं, सेकंड अस्थार पे जो आपका हरियाना राज जिरा है, हरियाना ने जो टोटल 128 पदक जीते हैं, और थर्ड पायदान पे जो यह आपका मध्यपदेश राज जिरा है, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है इसके लाव बात कर ले खेलो इंडिया यूद गेम्स का जो पहला संसकरन है ये कब आयोजित किया गया था तो देखे खेलो इंडिया यूद गेम्स का जो पहला संसकरन है ये आपका 2018 में आयोजित किया गया था और ये जो आपका दिल्ली में आयोजित किया गया था सेकंड एडिशन के अगर मैं बात कर लू तो देखें दूसरा जो आपका संसकरन है यह आपका 2019 में पूने महरास्टर में आयोजित किया गया था तीसरे संसकरन की बात कर ले तो यह आपका 2020 में गुहार्टी असम में आयोजित किया गया था तो यह सारे जो आपको ध्यान में रखना है, नेक्स्ट कोश्याप के आप रहा था कि हरीपरसाथ चौरसिया का जो संबंध है ये किस वाधी अंतरश्य है, तो देखे हरीपरसाथ चौरसिया की बात कर ले, तो ये आपके बासूरी वादक है, तो बासूरी वादक आपका correct answer होगा, इसके 96 में जो इन्हें पद्म भूशन पुरुषकार से सम्मानित किया गिया था और 2011 में पद्म भी भूशन पुरुशकार से भी जो वो सम्मानित किया जा चुका है, तो ये fact भी आपको ध्यान में रखना है इसके अलाव बात कर ले अन्य बासूरी वादक के बारे में जैसे की एन लीला, टी आर महालिंगम, वी कुंज मनी, पन्नालाल घोस, राजेंदर प्रसन इन सभी का जो संबंद है ये आपके बासूरी वादक से हैं तो ये fact भी आपको ध्यान में रखना है, नेक्स्ट कोश है आपके आप रहा था कि हाली में बैंगलूरू अस्पेस एक्सपो 2022 ने जो है किस देश के साथ MOU यानि किस देश के साथ समझाता ग्यापन पर जो है आपका हस्थाचर किया है, तो देखिए मैं आपको बता दू कि बैंगलूरू एस अस्पेस एक्सपो ने सितंबर 2022 में जो है आस्ट्रेलिया और भारत के छे अंत्रिच उद्योग ग्यापनों का आदान प्रदान किया है, तो आस्ट्रेलिया आपका यहां पर रहा था कि निम्नलिकित में से कौन जो है मराठा समराज्य का प्रसीद सासक था, जहां पर ऑप् तो चत्रपती सिवा जी आपका यहां पर करेक्ट एंसर होगा इसके लागा एक्जाम में एक प्रस्ट और पूछा जाता है कि मराठा समराज्य का जो अंतिम पेश्वा था ना यह कौन था, तो तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है next question आपके आप रहा था कि who is the first president of India to be born after independence यानि स्वतंता के बाद जन्म लेने वाली भारत की पहली जो है रास्टपदी कौन बनी है sorry बनी है नहीं कौन है तो देखे मैं आपका बता दू कि आजादी के बाद जन्म लेने वाली जो पहली भारत की जो पहली रास्टपदी है ना ये द्रापदी मुर्मू है तो द्रापदी मुर्मू आपका यहाप एक करेक्ट अंसर होगा और देखे मैं आपको बता दू कि ये जो आपका द्रापदी मुर्मू है ना ये भारत के पंद्रवे और वर्तमान रास्टपदी के रूप में जो है वो आपके कारे रहत है और मैं आपको बता दू कि ये जो आपका अदिवासी समुदाय से ये जो है आपका रास्टपदी बनने वाली ये जो है पहली महिला है और अगर एक्जाम में पूछा जाए कि भारत की पहली महिला रास् कुछ रास्टरपदी कौन है तो यह आपका दुरापदी मुर्मू है और इसके लावा मैं आपको बता दू की दुरापदी मूर्मू जो है भारत के राज्डे से पहले 2015 से 2021 तक यह आपका जहारकन के राज्जिपाल के रूप में भी जो है वह आपका काम कर चुकी इसके नेक्स्ट कोच्छा आपका आप najwięہ था की नॉमबर 2012 तक भारत का पहला नागरी कौन है? तो नो क quem dmitthat को बातली मुला था आ जो आपको बातलू की आपको बातल नागरी को लिए निून्तम आयू कितना होना चाहिए तो यह आपका 35 वर्स होना चाहिए तो यह fact भी आपको ध्यान में रखना है इसके पात कर लिए भारत का दूसरा नागरी को देना यह आपके ऊपर आपका file transfer protocol होता है तो file transfer protocol आपका correct answer होगा next question आपका आप रहा था कि 1757 के पलासी के युद्ध में जो है अंग्रेजों का जो नैतित है ना ये किस ने किया था तो देखे अगर पलासी के युद्ध की बात कर ले तो देखे पलासी का जो युद्ध है ना ये आपका 23 जुन 1757 को मुरसीदाबाद के दच्चिन में 22 मिल दूर नदिया जिले में भागी रती नदी के किनारे जो है ये आपका पलासी नामक अस्थान में हुआ था इससे अलावा एक्जाम में पूछा जाता है कि पलासी का जो युद्ध है ना ये किस नदी के किनारे हुआ था तो ये आपका भागी रहती नदी के किनारे हुआ था और देखें यह जो आपका पलासी का यूद है ना यह आपका ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी की सेना और दूसरे और बंगाल के नवाब की सेना के मद्ध जो है यह आपका यूद लड़ा गया था जिसमें ब्रिटिस इस्ट इस्ट इंडिया कंपनी यानि अंग्रेजों का जो नहते तो है ना ये रॉबर्ट कलाइब के द्वारा किया गया था तो रॉबर्ट कलाइब आपका यहाँ पे करेक्ट एंसर होगा इसके लाब बात कर ले बंगाल के नवाब की सेना का नहते तो किस ने किया था तो ये मीर जाफर ने किया था तो ये फैक्ट भी आपको ध् पुड़ा कर ले जाती है और एक किला का जो निर्मान करती है तो उसे जब वो क्या कहा जाता है तो देखें इसे जब वो आपका टिबा कहा जाता है तो टिबा आपका correct answer होगा नेक्स्ट क्या आप आप रहा है तो आपका अरुंधती रौए के द्वारा लिखा गया है तो अरुंधती रौए का दूसरा उपनियास है तो अरुंधती रौए आपका correct answer होगा बात कर ले इस उपनियास को जो कब प्रकासित किया गया था, तो यह जो उपनियास है यह आपका 2017 में जो वो प्रकासित किया गया था, अरुंधती रॉय के पहले उपनियास की बात कर ले, तो देखे अरुंधती रॉय का जो पहला उपनियास था यह आपका the god of small things था, और इस उपनियास के लिए 1997 में बुकर पुरुषकार से जो वो समानित किया गया था, एक्जाम में यहां से प्रेशन बनता है कि 1997 में अरुन धती रोय को किस उपनियास के लिए आपका बुकर पुरुषकार से समानित किया गया था, तो देखें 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 दे नाम से भी जो जाना जाता है, तो उगादी आपके यहां पे करेक्ट अंसर हो गा, और देगे मैं आपको बता दू कि उगादी का जो तेवहार है न, ये आपका हिंदू कैलेंडर के अनुशार, चैत्र महिने के पहले दिन जो है, उगादी का तेवहार मनाये जाता है, इसके पना सकरान्ती के नाम से जाना जाता है, मल्याली 9 वर्स को जो है या आपका विसू के नाम से जाना जाता है, तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है, नेक्स्ट कोश आपका आप真 आपचा था कि भारत में, पूरी घाट का सबसे उची चोटी पूची गई थी तो देगे मैं आपको बता दू कि भारत में पूरवी गाट का जो सबसे उची चोटी है ना यह आपका जिंद गड़ा चोटी है यानि जिंद गड़ा पीक है तो जिंद गड़ा पीक आपका करेक्ट अंसर होगा बात कर ले जिंद गड़ा के उन्योंर सबाइदेड को मार करए मैं आपको बता दूसरा सबसे रूची है ना कि आपका पहली चोटी ठीक है तो मिलनगे गिरि shaking की बात कर ले थो के इसका जो हाइट है कि आपका एक हजार पांग सो एक मींटर है और यह जो छोटी है यह कहां परे इस tidigy यह आपका उडिसा के गजपती जीले में इस्तित है इसके अलाव बात कर ले पस्चमी घाट का सबसे ऊची परवज चोटी कौन सी है तो देखे यह आपका अनाई मुडी जो पीक है यह पस्चमी घाट का सबसे ऊची परवज चोटी है और यह जो आपका केरल राज्जे में इस्तीत है और अगर इसके उचाई की बात कर ले तो 2695 मीटर जो है अनाई मोडी का जो है वो उचाई है तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोशा आपका आप रहा था कि इन में से कौन सा जो है सात्वी अनुसूची में राज्य सूची का हिस्सा है तो आपका समवर्ती सूची है संग सूची की बात कर ले तो देखे संग सूची में आपके जो है टोटल 97 विसाय जो है पहले थे यानि 97 सब्जिक जो है पहले थे वर्तमान की बात कर ले तो संग सूची में जो है आपके टोटल अभी वर्तमान में 100 विसाय है और देखे राज् तो यह आपका संग सूची के अंतरगत आता है तो यह तो आपका राज्य सूची में नहीं आएगा इसके अलावाद दो अपसन अगर आपको याद है तो आप कमेंट करके बता दीजेगा नेक्स्ट कोशन आपका रहा था कि वैपार करने के लिए किस सौप्ट वेयर का परियोग किया जाता है तो तो आपको बता दू कि लेखांकन, बजट, विक्री, पुर्वा अनुमान, वित्य विसलेशन और वैग्यानिक छेत्रों में कारी करने के लिए यह आपका स्प्रेट स सौप्ट वेयर का परियोग किया जाता है तो अस्प्रेट सिट सौप्ट वेयर आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोशन आपका यह आप रहा था कि यदि BMI यानि बॉडी मास इंडेक्स 18.5 है तो डबलु एचो के अनुशार उसे क्या कहेंगे तो देखिए अगर किसी ना वो आपका मैच दा फॉलविंग से था ठीक है जिसमें आपके खेल के जो आपके सब्द दिये गया थे जिसमें दो सब्द जो है बच्चों के द्वारा मुझे मिला एक जो सब्द पूछा गया था ना कि यह जो आपका इगल जो टर्म है ना यह किस खेल से संबंदित है तो देखे अगर इगल के टर्म की बात कर ले तो यह आपका गोल्फ खेल से संबंदित है एक आपका जो पैनल्टी कीक से पूछा गया था तो देखे अगर पैनल्टी कीक पूछा गया था ना तो देखे यह जो आपका पैनल्टी कीक है ना यह आपका फुडवाल का जो वो तर्म है अगर पेनल्टी कॉर्णर पूछा गया था तो देखे पेनल्टी जो कॉर्णर है ना यह आपका होकी से संबन्दीत है तो इन में से जो भी पूछा गया होगा मैं आपको सभी कुछ बता दिया हूँ तो यह था कि विच यूनियन टेरिटरी इस लोकेटेड इन बे और बंगाल यानि बंगाल की खाड़ी में जो है कौन सा केंद्र सासित परदेश इस्तित है तो देखे बंगाल की खाड़ी में जो है यह आपका अनमान और निकोबार दीप समू इस्तित है तो अनमान और निको और अन्मान झीकोबार को जो है पहले एंरोल्ड टीब के नाम से भी जैए यहापका जाना जाता था है। अनमान और नीकोबार में एक मातर सक्रिय ज्वाला मुकह कौं सी है तो यह आपका बेरन दीप है और भारत का जो सबसे छोटा केंद्डर सासित पर देस है यह आपका अरब सागर में इस्तीत है तो यह आपको ध्यान में रखना है नेक्सट कुश जो आपका CAG, यानि Controller and Auditor General of India, इनकी निवक्ति, सपत और सेवाओं की सर्तों से जो आपका अनुछेद 148 संबंदित है, तो अनुछेद 148 आपका correct answer होगा, इसके लावा मैं आपको बता दू कि अनुछेद 149 में भारत के नियंतरक और महालेका परीचक, यानि CAG के जो है, कर् अनुछेद 150 की बात कर लें, तो यहां से भी आपके President पूछे जाते हैं, President ने ये पूछा जाता है कि संग और राज्यों के खाते का जो विवरेन है न, ये कौन रखता है, तो देखें संग और राज्यों के खातों का जो विवरेन है न, ये आपके CAG, यानि भारत के नियं तो यह आपके अनुचेद 150 के अंतरगत रखते हैं इसके अलावा अनुचेद 151 की बात कर ले तो देखे अनुचेद 151 में आपका यह का गया है कि संग के खातों से संबंदित CAG की जो रिपोर्ट है यह आपका राश्पदी को जो वो सौपा जाएगा तो यह अनुचेद भी आपको ध्यान में रखना है इसके अलावा अनुचेद 2089 भी जो है यह आपका CAG से संबंदित है जिसमें सुध आई की जो गन्ना है यह आपका CAG द्वारा जो यह आपका प्र यह जो मिसाइल है ना यह किसके द्वारा लॉंच किया गया है तो देगे मैं आपको बता दू कि हाली में DRDO के द्वारा जो है उडिसा के चांदीपूर से जो है वसोराद मिसाइल का जो सफल पर इच्छन किया गया है तो DRDO आपका यहाँ पर करेक्ट एंसर होगा नेक्स कोशा आपके आप रहाथा कि किस केंद्रे मन्त्राले या फिर मंत्राले ona जो है जल्दूत एप को विकसित किया है तो देगे मैं आपको बता दू कि पूरे भारत देश में एक गाउ में चैनित कूओं के जल ऐस्तर को पकड़ने के लिए जल्दूत एप जो है यह का ग्रामिन विकास मंत्राले यानि Ministry of Rural Development और पंचाहती-राज-मंत्राले के द्वारा संयुक्त रूप से जलदूत आपको विक्सित किया गया है तो आपके option में ग्रामिन विकास मंत्राले यानि Ministry of Rural development दिया गया था तो ministry of rural development आपका correct answer होगा next question आपका आपना था कि 2014 में भारत रत्न जो है ये किस खिलाडी को मिला था तो देखे मैं आपको बता दू कि सचीन तंदुलकर भारत रत्न पाने वाली ये प्रतम खिलाडी है यहाँ पर खिलाडी की बात हो रही है ठीक है तो यह आप ध्यान में रखेगा तो देखे सचीन तंदुलकर को 2014 में भारत रत्न से समानित किया गया था तो सचीन तंदुलकर आपका यहाँ पर correct answer होगा इसके लाव में आपका बता दू कि सचीन तंदुलकर भारत रत्न पुरुषकार पाने वाले यह सबसे कम उम्रिक के भी वह आपके व्यक्ति है इसके लाव अगर बात कर ले भारत रत्न के बारे में तो देखे यह आपका भारत रत्न है यह भारत का सर्वोच नागरिक पुरुषकार है और इसकी जो सुरुवात है यह आपका 1954 से इसकी सुरुवात की गई थी और देखे इसके जो पहले प्राप्त करता की बात कर ले तो देखे 1954 में भारत रत्म आपका तीन वैक्तियों को दिया गया था और वो तीन वैक्ति का नाम आपको भी ध्यान में रखना है जैसे कि भारत के डॉमिनियन के अन्तीम गवर्नरर जैनरल यह जो थीर राज गुपाल चारी को जो है पहले जो है आपके भारत रहत प्राप्त करता कि इसके अलवे भारत के रास्टपती याने भारत के रास्टपती और प्रतम उपराश्पती सरोपली रादा कृष्ण को भी जो है 1954 में दिया गया था और नोबेल पुरुसकार विजेता बहुत इक विज्ञानी सीवी रवन को भी जो है यह आपका 1954 में यह जो आपका दिया गया था इसके लाइग्जाम में एक प्रश्ण और बनता है कि 1954 में भारत रतन कितने वैक्तियों को दिया गया था तो इनका नाम भी जो आप ध्यान में रखेगा नेक्स्ट कुशन आपका आप रहता है कि कौन सा जल्डमरु मद्ध जो है आर्कटिक महासागर को प्रसांत महासागर से जो है यह आपका जोड़ता है तो देगे मैं आपको बत जादू कि यह जो आपका बेरिंग जल्डमरु मद्ध यानि जो आपका बेरिंग जो जलसंदी है ना यह अमेरिका के अलास्का को रूस के साइबेरिया से जो है यह अलग करता है तो यह फैक्ट भी आप ध्यान में रखेगा इसके अलावा बात कर ले जिब्राल्टर जल्डमरु मद्ध याना यह अट्लांटिक महासागर को भू मद्ध सागर से जोड़ता है सुन्डा जल्डमरु मद्ध की बात कर ले तो यह आपका जावा सागर को जो है हिंद महासागर से जोड़ता है तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोश आप के यहाँ पर रहा था कि कलिंग यह जो किस राजी का प्राची नाम था तो देगे कलिंग जो था ना यह आपका उडीसा का प्राची नाम था तो उडीसा आपका यहाँ पर करेक्ट एंसर होगा इसके लावा कलिंग के यूद की बात कर ले तो देगे कलिंग का जो यूद है न तो ये fact भी आप ध्यान में रखेगा, इसके लाव एक्जाम में एक प्रश्ण और पूछा जाता है कि असोग के कौन से अभिलेक में कलिंग के यूद का वर्नन किया गया है, तो देखे असोग के 13 जो अभिलेक था ना, उसमें कलिंग यूद का वर्नन किया गया है, इसके ला आट वर्सों के बाद जो ये कलिंग का यूद लड़े थे, तो ये fact भी आप ध्यान में रखेगा, नेक्स्ट कोश आप का या पराता है कि रंजी ट्रॉफी 2021-22 ये जो एक इस टीम ने जीता है, तो देखे रंजी ट्रॉफी 2021-22 की बात कर ले, तो ये आपका सतासिवा जो वो सत्र था, और इसका जो विजेता टीम रहा था, वो आपका मद्धे पर्देश ने फाइनल में मुंबई को हरा कर जो है, ये पहली बार रंजी ट्रॉफी का जो खिताब है, वो जीत लिया है, तो मद्धे पर्देश आपका करेक्ट एंसर होगा, और देखे ये जो आपक करिकेट खेल से संबंदी था, यानि करिकेट के कब से संबंदी था है, और इसमें 2021-22 में आपके जो प्लेयर आप दा सिरीज रहे थे न, ये आपके मुंबई टीम के प्लेयर सरफराज कान जो है, प्लेयर आप दा सिरीज रहे थे, जो कि इस टूनामेंट में सबसे ज़्या ठासिवा जो सत्रु है, रन्जी ट्रोफी का, उसका जो विजेता टीम रहा है, उसमें फाइनल में सौरास्टने बंगाल को नौविकेम्ट से ओना हराकर, दूसरी बार सौरास्टने जो है, ये रन्जी ट्रोफी का क blossom किता जीत लिया है, पहली बार सौरास्ट्ने जो है, सब से जयादा जो किताव है है ते मוםबहि के पास है जो की昨를 60 बार जो है यह रणजी टॉफी इसका बात कर लो हो पहलायो है यानि रंजी टॉफी के सुरुवाट कब होई ती तो यह आपका 1934 में जो है रंजी ट्रॉफी का जो वो शुरुवात किया गया था और सबसे ज्यादा जो रन है ना रंजी ट्रॉफी में अभी तक जो है यह आपके वसीम जाफर ने मारा है तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोशन आपका यहाँ पर रहा था कि CWG यानि जो आपका कॉमनवेल्थ गेम्स यानि जो आपका राष्ट मेंडल खेल 2022 यह कहां पर आयोजित किया गया था तो देखें कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का जो धूँपा 22 संस्करन था जो कि आपका बरमिंगम इंगलएंड में आयोजित किया गया था तो बर्मिंगम आपका यहाँ पे correct answer होगा इसके लाव बात कर ले Commonwealth Games 2022 के बारे में तो देखे इसका जो मोटो रहा था वाल्स का sport is just the beginning यह जो आपका मोटो रहा था और इसमें जो कितने रास्ट ने भाग लिया था तो देखे इसमें जो आपके 72 रास्ट ने जो है वो आपके भाग लिये थे और टोटल 5054 एथलेट जो वो भाग लिये थे इसके लाव बात कर ले 2022 के रास्ट वेंडल खेल में आपके जो कितने इवेंट्स हुए थे तो देखे इसमें जो आपके टोटल 280 सी इवेंट्स करवाए गये थे और कितने खेल हुए थे तो ये आपके 20 खेल जो वो खेले गये थे तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है इसके लावा पदक तालीका की बात कर ले तो देखे 2022 में जो पहले पायदान की बात कर ले तो देखे कॉमनवेल्स गेम्स में भारत ने जो टोटल 61 पदक जीते हैं जिसमें 22 गोल्ड, 16 सिल्वर और तेज जो था वो आपका ब्रॉंज मेडल था तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है इसके लावा बात कर ले 2018 का जो रास्ट मंडल खेल हुआ था यानि जो आपका 21 जो संसकरन हुआ था ये आपका 2018 में आयोजित किया गया था जो कि आपका गोल्ड कोस्ट आस्ट्रेलिया में आयोजित किया गया था और ये बात कर ले पहला जो रास्ट मंडल खेल है ये कब हुआ था और कहां पर हुआ था तो देगे पहला जो रास्ट मेंडल खेल है ये आपका 1930 में कनाड़ा के हैमिल्टन सहर में ये आपका आयोजित किया गया था इसके लावा एक्जाम में एक प्रस्न और बनता है कि भारत में कितनी बार जो है अब तक रास्ट मेंडल खे एक परमानुद्रभेमान तो देखे कि 20 ग्राम पर मोल होता है तो 23 ग्राम पर मोल आपका करेक्ट अंसर होगा वह यह अगर सोडियम के सिंबल की बात करले तो देखे शोडियम का जो सिंबल होता ना वह आपका एन ए होता है और इसके atomic number यानि परमानु संख्या की बात कर ले तो देखें सोडियम का जो परमानु संख्या होता है वो आपका 11 होता है और सोडियम किस परकार का metal है तो यह आपका alkali metal है यानि छार दातू है तो यह fact भी आपको ध्यान में रखना है next question आपके आपना था कि how many people attend the first session of the Indian National Congress यानि भारते राज़े कॉंग्रेश का जो प्रतम अदिवेशन हुआ था जो कि आपका 1880 में हुआ था इसमें जो कितने लोगों ने जो भाग लिया था तो देखे अगर भारते राज़े कॉंग्रेश की बात कर ले तो देखे भारते राज़े कॉंग्रेश की जो अस्थापना है ये 28 जिसंबर 1880 को बंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्याले में जो है टोटल आपका 72 प्रतिनीदियों के उपस्तिदी के साथ जो है वो आपका हुआ था तो 72 प्रतिनीदी आपका यहां पर करेक्ट अंसर होगा इसके लाब बात कर ले आई-न-सी के जो संस्थापक यानि महासची जनरल सेक्रेटरी कौन थे तो देगे जो आपका भारतियराइश्वे कॉंग्रेश के जो आपके संस्थापक थे यह आपके A.O.U. थे और इसके जो पहले अधिवेशन की अध्यस्ता जो यह किस ने की थी तो देगे इसके जो प आप कीजेगा कि जो पहला दिवेशन है ना यह आपका बंबई में आयोजित किया गया था लेकिन जो यह आपके विमेस जनर बनरजी थे ना यह कलकता से थे तो यह फैक्ट आप ध्यान में रखेगा इसके लाँ एक्जाम में एक प्रेस्ट और पूछा जाता है कि भारते राश्री कॉंगरिस की जो अब स्थापना की गए थी उस समय भारत का जो गवर्नर जेनरल था ना यह आपका लॉड डफरीन था जो कि 1884-1888 तक जो है यह भारत का गवर्नर जेनरल रहा था तो लॉड डफरीन यह नाम भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कुश आप लोकटक जील है जो कि आपका मनिपूर के बिशुनपूर जीले में इस तिरह है यह नग डफरीन जेल तो लोकटक जील आपका यहां पर करेक्ट एंसर आपकर यह न का लोकटक जील के बारे में तो देगे यह जो आपका पुर्वतर भारत का मीठे पानी का जो सबसे बड़ी जील है तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है अगर एक्जाम में पूछा जा कि पुर्वतर भारत का मीठे पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है तो ये आपका लोक्टक जील है इसके लोग एक्जाम में अगर कि भारत की मीठे पानी के सबसे बड़ी जील यहां पर पुर्वोत्यर ना दे कर भारत के मीठे पानी के सबसे बड़ी जील अगर पूछा जाय तो यह आपका उलर जील है जो कि आपका जम्मु कसमिर में इस्तित है तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान difi aan me रखना है तो हमीदा बानो बेगम आपका यहां पे खरेक्ट एंसर होगा और इनकी जो मृत्यू के बाद 14 सल बाद 1579 में जो है 1.5 मिलियन रुपे के लागत से जो है हुमायू का मगबरा जो आपका बनवाया गया था तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखता है और हुमायू के मग आदेयर इने सहन्हाई में जो है यह आपके कितने छेद होते हैं तो द हंगे सहस्रेता है। इसम यहां चै था पूछाता। है किस संबंदित है तो यह आपके सहनाई वादी यंत्रशेश जो है आपके संबंदीत है next question आपके आप रहा था कि who has won 2022 FIH Minsk Goal Keeper of the Year यानि FIH 2022 का Minsk यानि पुरुष में जो है Goal Keeper of the Year यह जो है किसे चुना गया है तो देखे 2022 की बात कर ले तो यह आपके PR स्रीजेश को जो है Minsk Goal Keeper of the Year का जो आवाड है वो दिया गया है तो PR स्रीजेश आपका correct answer होगा वह यह अगर महिला की बात कर ले तो महिला में जो यह आपका सवीता पूनिया को दिया गया है तो यह fact भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोश आपका यहाप रहा था कि Best Actor Film Fair Awards 2022 यानि 2022 में जो है सर्वसेश्ट अभीनेता का जो आवाड है न यह किसे मिला है तो देगे मैं आपको बता दू कि 67 जो Film Fair Awards 2022 में जो कि आपका मुंबे में आयोजित किया गया था और इसमें जो Best Actor का जो आवाड है न यह रनवीर सिंग को दिया गया है तो रनवीर सिंग आपका यहाँ पर correct answer होगा वहीं अगर Best Actress की बात कर ले तो देगे Best Actress का जो आवाड है न यह आपका क्रीथी सैनन को जो वह आपका दिया गया है इसके लाव बात कर ले Best Movie का जो आवाड है यह किसे दिया गया है तो देगे Best Film का जो आवाड है न यह आपका सेट सा मूबी को दिया गया है इसके लाव बात कर ले Best Director का आवाड है यह जो किसे दिया गया है इस रिमोट फ्रावमी जॉब इस नने जविच विच अनिम्प्ल्यमेंट यानि विरोजगारी की खूज जिसमें एक व्यक्ति को जो हिए उसकी नौक्रीय निकाल दिया जाता है। में बन्सक्णल जाइब रावन पिकूत है।